गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा उन सात कारणों की जो आपके पेट में जलन लाने की ताकत रखते हैं। आपको जो पेट में BURNING SENSATION होता है, आपको पेट में जलन आती है, कभी-कभार जलन यहां तक हो जाती है, इसके सेवन जो कॉमन रीजंस हैं इनके बारे में बात करूंगा मैं, इसे आप ध्यान से देखिए। नाउ ये बिल्कुल फैक्ट है कि जैसे हमारी एज बढ़ती है तो जो स्टमक का अपसेट हो जाना है is a very common problem. जैसे आपकी एज बढ़ती है, बीच में कभी पेट में भारीपन आना, कभी इंडाइजेशन होना, कभी एसिड ऊपर आ जाना, इट्स नॉट वेरी अनकॉमन। लेकिन साइंस ऐसा मानती है कि यूजुअली ये किसी कंसर्न का रीजन नहीं होती है। वास्तव में अगर आप ओटीसी मेडिसिन लेते, मेडिसिन लेते हैं तो जो ओटीसी की जो दवाइयां हैं आपके इस डिस्कम्फर्ट को अलग कर सकती हैं। लेकिन अगर ऐसा लगता है कि आपके जो सिम्टम्स हैं वो लंबे समय जा रहे हैं, over a period of time आपको लगता है कि सिम्टम्स आपके वर्सन होते जा रहे हैं, तो शायद आपको अपने डॉक्टर से बात करने की जरूरत है। नाउ फैक्ट बिल्कुल यही है कि जो पेट के अंदर जलन होती है या पेट के अंदर आपको दर्द महसूस होता है, उसके वैरायटी ऑफ कारण हो सकते हैं। जो वैरायटी कारण हैं उनमें से तीन ही सबसे इंपॉर्टेंट हैं। नंबर वन, फूड्स। आप जो खाते हैं उसमें गड़बड़ है तो आपको पेट में जलन होगी या दर्द आएगा। अगर आप कुछ मेडिसिन इस्तेमाल कर रहे हैं जो आपकी स्टमक के लिए बहुत ज्यादा अनफेवरेबल हैं तो जलन आएगी या पेट में दर्द आएगा। या आपको कोई मेडिकल कंडीशन डेवलप हो रही है या प्रॉब्लम हो रही है तो आपको दर्द होगा और जलन का SENSATION आएगा। इन तीन चीजों को आप ध्यान से देखिए। सबसे नंबर एक पर देखिए फूड्स जो आप खाते हैं, कभी आपको अनडायग्नोज्ड सेंसिटिविटीज होती हैं। से फॉर एग्जांपल आपको अंडे से एलर्जी है, आपने अंडा खाया, पेट में दर्द आएगा, पेट में भारीपन आएगा, आपको पेट में जलन उठ जाएगी। तो जो अनडायग्नोज्ड सेंसिटिविटीज होती हैं वो वास्तव में कभी-कभी आपको दर्द और एसिडिटी लेके आती हैं। नंबर दो, आप कोई चीज ऐसी लेते हैं जिसका पीएच कंटेंट बहुत लो है। मान लीजिए आप ज्यादा अमाउंट में अचार खा लेते हैं, ज्यादा अमाउंट में आप विनेगर खा लेते हैं, यह आपको जलन लेके आएगा क्योंकि इसका पीएच काफी कम है। आपने कोई स्टमक के इरिटेंट्स खाई, आपने हरी मिर्च खाई, लाल मिर्च खाई, काली मिर्च खाई, ये सब इरिटेंट्स हैं। ये इरिटेट करेंगे तो पेट में जलन आएगी, भारीपन आएगा, एक बर्निंग का SENSATION आएगा। नाउ ऐसे फूड्स जो बहुत एसिडिक हैं, जैसे आप टोमेटो सूप पीते हैं, टोमेटो ज्यादा खाते हैं, आप ज्यादा सिट्रस फ्रूट्स लेते हैं या फूड्स लेते हैं, वो आपको जलन लेके आ सकते हैं। आप ज्यादा मात्रा में अनियन यूज करते हैं या प्याज यूज करते हैं, आप लहसुन या गार्लिक ज्यादा मात्रा में यूज करते हैं, ये वास्तव में स्टमक के इरिटेंट्स हैं, ये जलन लेके आ सकते हैं। आप आई मीन अल्कोहल यूज करते हैं ज्यादा अमाउंट में तो ये आपको जलन लेके आ सकती है। अगर आप बहुत ऑयली फूड लेते हैं, जो डीप फ्राइड आइटम्स हैं, वो आपको पेट में जलन लेके आ सकते हैं। अगर आप बहुत ज्यादा कैफिनेटेड ड्रिंक्स लेते हैं, दिन भर में तीन तीन चार चार पांच पांच कप आप कॉफी पीते हैं, तो ये पेट में जलन लेके आ सकती है।
आप कार्बोनेटेड ड्रिंक्स ज्यादा लेते हैं, वो भी आपके पेट में जलन लेके आ सकते हैं। तो ये जो फूड आइटम्स हैं इनको आप ध्यान से देखिए जो आपके पेट में जलन लेके आ सकते हैं। ये एक ग्रुप है जिसपे आपको ध्यान देने की जरूरत है। The second group is the medication. जो मेडिसिन आप यूज करते हैं उनको खुली आंख से देखिए। जितने भी पेन किलर आप यूज करते हैं, चाहे वो आप एस्पिरिन खाएं, चाहे वो आइबुप्रोफेन खाएं, चाहे वो आप नेप्रोक्सान खाएं, चाहे वो आप डाइक्लोफेनेक खाएं, आप पेन किलर किसी भी नाम से इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके पेट के अंदर जलन, भारीपन की ताकत रखता है। इसके अलावा there are certain antibiotics also जो कभी-कभी आपके पेट में जलन लेके चल सकते हैं। तो ये हुआ सेकंड ग्रुप। तो फूड आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, आपको मेडिसिन प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। The third one is the medical condition जो सबसे इंपॉर्टेंट है। जो मेडिकल कंडीशंस जो पेट में जलन, दर्द और भारीपन लेके आएगी, number one are the ulcers. जो अल्सर हैं वो गैस्ट्रिक अल्सर्स हो सकते हैं जो खाने की थैली के अंदर होते हैं, ड्यूोडेनल अल्सर्स होते हैं जो खाने की थैली से आगे ड्यूोडेनम के फर्स्ट पार्ट में होते हैं। ये बात सही है कि दोनों तरह के जो अल्सर हैं पेट के अंदर ज्यादा एसिड बनने के चलते होते हैं, ये कभी-कभी इंफेक्शन के चलते होते हैं, कभी-कभी पेन किलर जो मेडिसिन आप इस्तेमाल करते हैं उसके साइड इफेक्ट के चलते भी हो सकते हैं। तो अल्सर्स आर the one जो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। The next one is the functional dyspepsia. ये वास्तव में जो मेडिकल टर्म है इंडाइजेशन के लिए, इसका कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है। माना ऐसा जाता है कि जो एक प्रॉब्लम है जिसे फंक्शनल बावल डिजीज कहते हैं, ये उसके स्पेक्ट्रम में है, इसे कहते हैं फंक्शनल डिस्पेप्सिया। वास्तव में ये हार्मफुल नहीं है, लेकिन ये अनकंफर्टेबल है, इनकन्वीनियंट है एंड ट्रबलसम है। इसमें भी पेट में भारीपन आएगा, कभी पेट में जलन आएगी, कभी हल्का फुल्का दर्द आएगा। नंबर थर्ड पर आता है जीईआरडी, जिसे आप कहते हैं गैस्ट्रो ईसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज। वास्तव में खाने की थैली में जो एसिड है वो चढ़ के खाने की नली में आ जाता है। यहां आएगा तो ये जलन करेगा, रिगर्जिटेशन करेगा, कभी कभार आपको खांसी भी करा सकता है या खाना निगलने में दिक्कत भी कर सकता है। This is known as GERD. और नंबर चार पर आता है irritable bowel syndrome. It's a very common chronic digestive disorder. इसका भी कारण मालूम नहीं है, लेकिन यह कभी-कभी पेट में जलन, गैस, क्रैम्प्स एंड कॉन्स्टिपेशन या डायरिया लेके आ सकता है। तो ये मेडिकल कंडीशंस हैं, इन पर आपको ध्यान देने की जरूरत है। नंबर पांच पर आते हैं बहुत सारे स्टमक के इंफेक्शंस। उनमें से हेलिकोबैक्टर पाइलोरी का जो इंफेक्शन है is the most common infection. अगर हेलिकोबैक्टर इंफेक्शन है तो पेट में जलन आएगी, दर्द आएगा, ब्लोटिंग आएगी, जी मिचलाएगा, ये सब इस तरह की सिम्टम्स आने लगेंगे, इंक्लूडिंग एनोरेक्सिया की आपकी भूख गायब हो जाएगी। इन नंबर छह पर आते हैं कैंसर्स। ये बात बिल्कुल सही है कि बहुत तरह के जो कैंसर्स हैं जो स्टमक में डेवलप हो सकते हैं और ये उसी तरह के सिम्टम्स लेके आ सकते हैं जो over a period of time worse होते चले जाते हैं। तो अगर हम मेडिकल कंडीशंस को ध्यान से देखें तो जो मैंने आपके सामने रखी ये छह मेडिकल कंडीशंस हैं जो पेट में जलन, पेट में दर्द और पेट में भारीपन लेके आती हैं। नाउ अलार्म जो सिम्टम्स हैं एसिडिटी और भारीपन के साथ में, उनको ध्यान से देखिए। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा भी खाना खाते हैं और पेट फूल जाता है, ये अलार्म सिम्टम की कैटेगरी में आता है। अगर आपको लगता है कि आपका पेट फूल रहा है या पेट में पानी आ रहा है, ये अलार्म सिम्टम है। अगर आपको लगता है कि आपका डिस्कंफर्ट कांस्टेंट है एंड बढ़ता चला जा रहा है, तो ये अलार्म सिम्टम है। आपको लगता है कि आपकी भूख कम हो रही है, आपका वजन कम हो रहा है, ये अलार्म सिम्टम है। आपको लगता है कि आपको लगातार जी मिचलाता है, उल्टी हो जाती है, ये अलार्म सिम्टम है। या आपको कभी लगता है कि आपको वॉमिटिंग में ब्लड आया या लेटरिन में ब्लड आया, ये अलार्म सिम्टम है। या आपको लगता है कि लगातार आपको बहुत कमजोरी लगती है, फटीग रहती है, तो ये अलार्म सिम्टम है। तो जहां तक एसिडिटी, भारीपन और एब्डोमेन या एपिगैस्ट्रियम में दर्द, ये बड़े कॉमन प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन अगर ये परसिस्टेंट हैं and over a period of time बढ़ रहे हैं, तो वास्तव में आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है कि कहीं इसके पीछे कोई मेडिकल कंडीशन तो नहीं इन्वॉल्व है। अगर मेडिसिन, मेडिकल कंडीशन है तो उसे आप इन्वेस्टिगेट कराएं एंड उसको डायग्नोज करा के उसको प्रॉपरली ट्रीट कराएं। तो जो कॉमन एसिडिटी, इंडाइजेशन पेन है, उसके इन रीजंस को समझने में यह वीडियो हेल्प करता है, जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.